नमस्कार किसान मित्रों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल मुकेश यादव के वीडियो में। किसान साथियों, आज बात करने वाले हैं calcium nitrate के बारे में कि हमें कैल्शियम नाइट्रेट का क्या उपयोग है, किस अवस्था में फसल में देना चाहिए और कितनी मात्रा में हमें इसका उपयोग कर लेना चाहिए एवं किन किन फसलों में हमें इसका प्रयोग करना चाहिए और इसके क्या फ़ायदे होने वाले। तो किसान मित्रों, ये सारी बातें होने वाली है इस वीडियो में और आपसे निवेदन है कि वीडियो शुरू से अंत तक अवश्य देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में मैं दे सकूं और ज़्यादा से ज़्यादा आपको इसकी जानकारी मिल सके। किसान साथियों, ऐसे कई वीडियो कृषि संबंधी वीडियो में आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर लाता रहता हूं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल पर अगर आप पहली बार हो तो इस प्रकार के अगर आप वीडियो चाहते हो तो चैनल का नीचे लाल कलर में सब्सक्राइब है, सब्सक्राइब कर देना। साथ ही एक घंटी का निशान है, उस घंटी के निशान को भी दबा दीजिएगा ताकि जब भी कोई मैं वीडियो डालूं तो आपको समय समय पर कोई नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो शुरू करते हैं वीडियो बिना कोई समय गवाए हुए फटाफट। तो लीजिए किसान मित्रों, आज बात करने वाले हैं कैल्शियम नाइट्रेट की। तो कैल्शियम नाइट्रेट हमें किन किन फसलों में उपयोग में आता है। किसान साथियों, कैल्शियम नाइट्रेट हमें कंदीय फसल में बहुत ही आवश्यक होता है, जैसे लहसुन, प्याज एवं आलू। तो किसान मित्रों, इसका उपयोग वैसे हम टमाटर, बैंगन, मिर्च इनमें भी कर सकते हैं, लेकिन वह वीडियो मैं बाद में बनाऊंगा। लेकिन आज बात करने वाले हैं लहसुन, प्याज और आलू की। तो किसान मित्रों, हमें लहसुन, प्याज और आलू में इसका प्रयोग कर लेना है। अब इसका प्रयोग हम दो विधि से कर सकते हैं। एक तो लहसुन में भुरकाव विधि से किसी खाद में मिलाकर हम इसका भुरकाव कर सकते हैं और बाद में इसको पानी दे सकते हैं, तो उससे हमारे फसल में कैल्शियम नाइट्रेट मिल जाता है। किसान साथियों, तो यह एक विधि है। दूसरी विधि की बात करें तो इसको हम कैल्शियम नाइट्रेट को स्प्रे विधि से भी दे सकते हैं। स्प्रे विधि में देने में हमारा खर्च कम होता है और भुरकाव विधि से अगर हम डालते हैं तो इसका खर्च अधिक होता है। तो किसान मित्रों, पहले बात कर लेते हैं हम स्प्रे विधि से। किसान मित्रों, हमें लहसुन की फसल में इसे लहसुन, प्याज और आलू की तीनों ही फसल में हमें इसको जो है नब्बे से सौ दिन के अवस्था में देने की सिफारिश की जाती है। अब आता है इसका क्या फ़ायदे होते हैं हमारी फसल में, उसकी बात कर लेते हैं। तो किसान मित्रों, हमारा फल की जो रहती है, इसकी जो साइज़ रहती है कंद की, वह साइज़ बहुत अच्छी बनती है। साथ ही इसके जो छिलका रहता है ऊपर से ये जो छिलके, तो ये छिलका भी काफ़ी मजबूत रहता है और इसकी शाइनिंग काफ़ी अच्छी होती है। तो किसान मित्रों, एक बीघे के लिए हमें स्प्रे के लिए एक बीघे के लिए एक केजी कैल्शियम नाइट्रेट काफ़ी होता है और अगर हम भुरकाव विधि से देते हैं तो इसकी मात्रा ज़्यादा देनी पड़ती है। तो किसान मित्रों, आपको यह महाधान के नाम से, इफ्को के नाम से और किसान मित्र के नाम से काफ़ी नामों से यह मार्केट में मिल सकता है और इसकी जो एक केजी की जो कीमत होती है वह एक सौ बीस से एक सौ तीस रुपये के बीच में होती है। तो किसान मित्रों, मेरी ये जानकारी आपको अवश्य पसंद आई होगी। किसान मित्रों, अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल पर सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा अपने किसान मित्रों को इस वीडियो को शेयर कर कर व्हाट्सएप, फेसबुक पर शेयर करके उनको भी यह जानकारी अवश्य प्रदान करना। इसी के साथ जय जवान, जय किसान, जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ रहे।